हेलो क्लास टेंथ, आज आप मैथ में देखेंगे Exercise 7.2। ओके, तो देखिए यहाँ क्वेश्चन क्या, find the coordinate of the point which divides the join of minus one comma seven and four comma minus three in the ratio two is to three. तो ये जो पॉइंट्स हैं आप इसे ले लीजिए x one y one, okay, और ये x two y two second point, और जो ratio है आप इसे एम वन और एम टू भी ले सकते हैं, ओके, एम एन भी ले सकते हैं, के और वन भी ले सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिक्वायर्ड पॉइंट, रिक्वायर्ड पॉइंट या कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, फॉर्मूला देखिए जी क्या होता है, M one x two, M one x two plus M two x one. Formula बहुत ईजी है, एम वन एम टू सीधा सीधा है और एक्स टू एक्स वन आपका रिवर्स है, comma M one y two plus M two y one upon M one plus M two. तो एम वन की वैल्यू क्या है, टू है, एक्स टू की वैल्यू कितनी है देखिए फोर है, फिर एम टू की वैल्यू कितनी है थ्री है, और क्या कहते हैं आ, एक्स वन की वैल्यू कितनी है minus one, okay, M one plus M two यानी two plus three, two plus three, और एम वन कितना है आपका टू है, वाई टू कितना है देखिए माइनस थ्री है, एम टू कितना है थ्री है, और वाई वन कितना आपका सेवन है, ओके, और फिर से ratio टू प्लस थ्री, तो टू फोर जा कितना हो जाएगा एट, और यहाँ कितना माइनस थ्री, टू और थ्री ऐड करेंगे कितना फाइव, टू थ्री जा माइनस सिक्स, सेवन थ्री जा twenty one, two three five, eight minus three करते हैं फाइव बाई फाइव हो जाएगा, और ये कितना फिफ्टीन बाई फाइव, ओके, तो कैंसिल करेंगे वन कामा थ्री, ओके, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the coordinate of the points of trisection of the line segment joining four comma minus one and two comma minus three. इसके लिए आप फिगर ड्रा कर लीजिए, लाइन ड्रॉ कर लीजिए, ये कितना है फोर कामा माइनस वन और ये नेक्स्ट पॉइंट है minus two comma minus three. तो trisection करना है, इसे इसके थ्री इक्वल पार्ट्स करने हैं, ओके। तो इसका ratio क्या हो जाएगा P का और Q का, P का आपका हो जाएगा one comma two, one is to two, और Q का क्या हो जाएगा टू इज टू वन। तो ये आपका ये एम वन आप इसे ले सकते हो और ये आपका एम टू, ऐसे यहाँ पे Q पॉइंट के लिए क्या हो जाएगा एम वन ये और एम टू आपका वन हो जाएगा, ओके। तो कोऑर्डिनेट यहाँ पे क्या, coordinate of P formula क्या होता है? M one x two plus m two x one upon m one plus m two comma m one y two plus m two y one upon m one plus m two. तो एम वन कितना है? वन और एक्स टू है आपका माइनस टू, ओके? और एम टू कितना है आपका? टू और एक्स एक्स वन कितना है आपका? Four, okay? Upon one plus two, m one one, y two कितना है आपका? Minus three, m two two और वाई वन कितना आपका? Minus one, m one one plus two, okay? तो माइनस टू और ये कितना हो जाएगा? फोर टू ज़ा eight by three, then minus three minus two by three, तो माइनस टू और प्लस एट कितना हो जाएगा? Six, six by three comma minus five by three, तो सिक्स बाई थ्री कैंसिल होके आपका टू हो जाएगा और ये माइनस फाइव बाई थ्री ऐसे ही रहेगा। ओके, ऐसे आप क्यू का भी कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। Coordinate of Q find out करेंगे तो ये आपका x1 है और ये y1 है, ए वाला पॉइंट, और ये x2 और y2 पर क्वेश्चन जहां लाइन है वहां मैं, मैंने राइट किया अभी, तो फॉर्मूला तो वही रहेगा। हम्म, बस m1 m2 ये आपने अभी जो लिया था इसको अब आप नहीं लेंगे, q वाला लेंगे। ओके, तो m1 कितना है यहाँ पे? 2 है और x2 क्या हो जाएगा? माइनस टू, देन m2 कितना है? 1 और x1 कितना हो जाएगा? Four by two plus one, और फिर m1 कितना हो जाएगा आपका? 2, और इसके बाद y2 minus three, then m2 one और आपका y1 कितना हो जाएगा? Minus one upon two plus one. अगर मल्टीप्लाई करें क्या मिलेगा? Minus four plus four by three और यहाँ पे minus six minus one by three, तो माइनस फोर प्लस फोर आपका जीरो हो जाएगा, जीरो बाई थ्री करेंगे जीरो हो जाएगा और ये minus seven by three. Okay, ये आपके आंसर हो गए दोनों, एक ये और ये सेकंड फर्स्ट वाला ये आंसर। ओके।
देखिए यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है। To conduct sport day activities in your rectangular shape school ground ABCD lines have been drawn with the chalk powder at a distance one metre each. Okay, one one metre पे आपकी ये लाइनें हैं यहाँ पे वन वन मीटर पे। ओके, और उसके बाद क्या कह रहा है कि hundred flower pots have been placed at a distance of one metre from each other along AD. और AD पर आपका क्या है, ये AD पर फ्लावर पॉट्स रखे गए हंड्रेड हंड्रेड मीटर पर। ओके, तो आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि Preeti sorry Niharika Niharika run one by four of the distance AD. तो Niharika की पोजीशंस क्या हो जाएगी, position of Niharika, position of Niharika अगर आप राइट करेंगे तो कितना हो जाएगा, hundred into one by four करेंगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव। और position of Preeti, okay, position of Preeti कितना हो जाएगा, hundred into one by five कितना हो जाएगा, कैंसिल करोगे ट्वेंटी हो जाएगा। ओके, तो फर्स्ट वाली Niharika, सेकंड वाली प्रीति है, तो इसका कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा Niharika का, x पे कितना है टू और y पे कितना है ट्वेंटी फाइव। और ऐसे यहाँ पे ये प्रीति है तो x पे कितना है एट है और y पे कितना है आपका ट्वेंटी। तो दोनों के बीच की distance, तो दोनों के बीच distance, distance का फॉर्मूला आपको पता ही होगा। Okay, x one minus x two, तो x कितना है टू और एक्स टू कितना है eight, whole square of two minus eight plus whole square of y one minus y two, twenty five minus कितना ट्वेंटी, टू माइनस एट करेंगे कितना होगा माइनस सिक्स और यहाँ कितना फाइव, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और फाइव का ट्वेंटी फाइव, ऐड करेंगे कितना हो जाएगा six five eleven three two five one six, under root sixty one metre. Okay, और उसके बाद आपको कह रहा है कि यहाँ पे क्वेश्चन में कि what is distance between both if Rashmi has to post a blue flag exactly halfway between the line segment joining the two flag, where should uh, she post her flag? तो uh, क्या कहते हैं, Rashmi को बीच में एक flag लगाना है मिडिल में एकदम। ओके, तो flag की पोजीशन क्या होगी, तो position of flag, position of flag क्या हो जाएगा, मिडिल के लिए फॉर्मूला आप लगा सकते हैं x one plus x two by two comma y one plus y two बाई टू। तो एक्स वन कितना है टू और एक्स टू कितना है एट। ओके, ऐसे वाई वन कितना है ट्वेंटी फाइव और वाई टू है आपका ट्वेंटी। तो यहाँ पे टू, टू और एट कितना हो जाएगा ten, ten by two comma forty five by two, तो ये कैंसिल हो जाएगा फाइव और forty five by two. Okay, next find the ratio in which the line segment joining the point three comma, uh, sorry minus three comma ten and six comma minus eight is divided by one comma six. यानी ये आपका एक्स वन वाई वन है और ये एक्स टू वाई टू है और ये जो पॉइंट है डिवाइडेड पॉइंट, ओके, ये एक्स कॉमा वाई और आपको यहाँ पे ratio बताना है तो एम और एम वन एम टू ले सकते हैं आप। ओके, तो यहाँ पे देखिए एम वन ये x equal to, x equal to क्या होता है m one x two plus m two x one m one plus m two. X, x की वैल्यू कितनी है माइनस वन, एम वन कितना है नहीं पता, एम वन राइट कर दिया, एक्स टू क्या है आपका सिक्स और एम टू भी नहीं पता, एम टू राइट कर दिया और एक्स वन कितना है आपका minus three, okay, upon m one plus m two. अब एम वन और एम टू आपका लेफ्ट साइड में आएगा तो कितना हो जाएगा minus m one minus m two और ये six m one minus three m two. M one को लेफ्ट साइड में लाइए और एम टू को राइट साइड में ले जाइए। M one minus six m one minus three m two और ये माइनस एम टू इधर आएगा तो प्लस एम टू हो जाएगा। Okay, minus one, minus one m one और माइनस सिक्स एम वन कितना हो जाएगा माइनस सेवन एम वन और यहाँ minus two m two. Okay, minus minus both side है, कैंसिल कर दीजिए तो m one upon m two equal to कितना हो जाएगा two by seven. Therefore m one is to m two equal to two is to seven. Okay, question number five कह रहा है find the ratio in which the line segment A one comma minus five and B minus four comma five is divided by the x axis. Okay, also find the coordinate of the point of division. तो एक्स एक्सिस का कोऑर्डिनेट क्या होता है? एक्स एक्सिस का कोऑर्डिनेट होता है आपका कोऑर्डिनेट ऑफ एक्स एक्सिस।
X axis equal to x comma zero. कभी भी अगर x पे कैंसिल हो रहा है तो उसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, x कामा जीरो। और पॉइंट क्या यहाँ पे दिए हैं, एक्स वन वाई वन, इसे ले लीजिए, और ये x two y two. Okay, तो find the ratio which line segment joining one comma minus five and B minus four comma five. तो यहाँ पे जीरो इक्वल टू आप लेके चलिए, किसको लेके चलिए, जीरो इक्वल टू यानी y इक्वल टू। तो y इक्वल टू क्या होता है आपका, m one y two plus m two y one upon m one plus m two. और y क्या है आपका, जीरो है, तो यहाँ लिखिए zero equal to m one नहीं पता, वाई टू कितना है आपका फाइव और एम टू अननोन है, और वाई वन क्या है आपका माइनस फाइव, तो plus five, sorry minus five right कर दिया, m one plus m two, तो m one plus m two यहाँ पे लेफ्ट साइड में आके जीरो से मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा फाइव एम वन और ये minus five m two, m one को लेफ्ट साइड में लीजिए तो माइनस हो जाएगा, ओके, और ये five m two minus minus cancel हो गया, m one upon m two equal to five by five, ये भी कैंसिल करते तो one by one, therefore m one is to m two equal to one is to one. इसके बाद करें also find the coordinate of point division, तो x की वैल्यू अगर आपको चाहिए तो एम वन एम टू मिल गया, तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, x equal to m one x two plus m two x one upon m one plus m two. Okay, x तो नहीं पता आपको तो x ही राइट करिए, एम वन पता चल गया वन और एक्स टू कितना आपका माइनस फोर, एम टू भी वन है और एक्स वन कितना है आपका वन है upon m one plus m two, sorry m तो आपको पता चल गया है, तो आप यहाँ पे कितना राइट करिए one plus one. Okay, one plus one कितना हो जाएगा टू, तो टू अगर यहाँ पे आता है लेफ्ट साइड में तो कितना हो जाएगा टू एक्स और ये आपका माइनस फोर और ये प्लस वन, तो two x equal to minus three, x equal to minus three by two. Okay, तो देयरफॉर जो कोऑर्डिनेट है, coordinate of the point, of the point of division write कर दीजिएगा, या रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट आप राइट कर सकते हैं minus three comma two comma zero. Okay, Then next question, question number 3 है कि if 1 comma 2, 4 comma y, x comma 6 and 3 comma 5 are the vertices of the parallelogram taken in order, find the value of x and y. Okay, तो यहाँ पे let, uh, A 1 comma 2, B 4 comma y and S comma C and D 3 comma 4 are the point of parallelogram. तो स-, अब आप जानते हैं, यहाँ पे आप राइट कर, करेंगे since, uh, uh, since the diagonal, the diagonal of parallelogram bisect to each other, okay, bisect to each other, तो therefore अब ये पैरेललोग्राम के डायगोनल है, एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, तो इसलिए क्या हो जाएगा आपका x plus one, x plus one, ये एक्स वन और वाई वन और इसे एक्स टू वाई टू अगर आप लेते हैं तो x, अ, एक्स वन क्या है x और एक्स टू क्या है आपका 1। Okay, x one plus one by two equal to three plus four ले सकते हैं आप, थ्री प्लस फोर बाई टू, तो यहाँ पे 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, 3 4 कितना हो जाएगा 7, और प्लस 1 इधर आके माइनस वन, एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा 6। ऐसे ही आप क्या कहते हैं राइट करेंगे 5 प्लस वाई, 5 प्लस वाई, ये 5 plus y upon 2 equal to 6 plus 2 upon 2, तो यहाँ भी 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, तो y इक्वल टू सिक्स टू कितना हो जाएगा 8, और 5 इस साइड में लाएँगे तो माइनस y इक्वल टू कितना हो जाएगा 3। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, और इसे एक दूसरा भी रूल है जिसे, अ, जिसे आप साथ में लेके चलेंगे, लेकिन वो काफी आपका बड़ा हो जाएगा, तो ये आपके लिए ज्यादा अच्छा है। ठीक, then next question 7, find the coordinate of point A where A and B is the diameter of the circle whose center 2 comma minus 3। तो यहाँ देखिए एक सर्किल बना लीजिए आपका, इसे ये आपका लेट ए और ये बी, और यहाँ पे ए का कोऑर्डिनेट नहीं दिया गया, सेंटर का दिया गया कितना 2 कॉमा माइनस थ्री, और बी दिया गया 1 कॉमा फोर, ए नहीं है तो ए आप एक्स वन और वाई वन ले लीजिए। सपोज ये बी वाला एक्स टू वाई टू है, ओके, और ये आपका एक्स और वाई है। ठीक, तो x इक्वल टू क्या होता है, x equal to x one plus x two, centre क्योंकि हाफ होता है, ओके, तो x कितना है आपका 2 है x one नहीं पत, पता है आपको, एक्स टू कितना है वन अपॉन टू, तो टू टू आपका हो गया four, x one plus one, one इस तरफ आएगा सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, कितना हो जाएगा फोर माइनस वन, यानी एक्स वन इक्वल टू कितना हो गया थ्री। ऐसी y इक्वल टू क्या हो जाता है आपका y one plus y two upon two, और y की वैल्यू कितनी यहाँ पे माइनस थ्री है सेंटर पे, ये देखिए माइनस थ्री। वाई वन कितना है अननोन है नहीं पता है, और वाई टू कितना है four by two, two three जहाँ कितना हो जाएगा minus six, y one plus four, y one equal to four इस साइड में आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, तो वाई वन इक्वल टू कितना हो गया आपका minus ten. Okay, therefore coordinate of, coordinate of A equal to three comma minus ten. Okay, then next if A and B are, uh, A and B are minus 2 comma minus 2 and 2 comma minus 4 respectively, find the coordinate of P such that AP equal to 3 by 7 AB. Okay, तो यहाँ पे आपका ये सपोज दैट A है और ये B है। A का कोऑर्डिनेट कितना दिया minus two comma minus two और B का कोऑर्डिनेट है आपका टू कामा माइनस फोर, और यहाँ पे आपका एक P एक ऐसा पॉइंट है, ओके, कि AP इक्वल टू कितना दिया three by seven A B, तो ये पार्ट आपका हो जाएगा थ्री। ओके, AP वाला कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, और ये टोटल AP कितना है सेवन, तो ये पार्ट कितना हो जाएगा फोर, यानी यहाँ पे P का जो ratio है, अ, थ्री इज टू कितना हो जाएगा फोर। ओके, तो कोऑर्डिनेट ऑफ P पूछ रहा है, coordinate of P, coordinate of P equal to formula m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 और m2 sorry m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2। तो m1 कितना है थ्री, एक्स टू क्या है आपका ये एक्स वन वाई वन ले लीजिए इसे, और ये आपका एक्स टू वाई टू, तो वा-, अ, एक्स टू कितना आपका टू है, तो यहाँ टू राइट करिए, एम टू कितना है फोर, एक्स वन है आपका minus two, okay, upon M one plus M two, that mean three plus four, और यहाँ पे एम वन थ्री y two कितना आपका माइनस फोर है प्लस फोर और y one minus two okay upon three plus four, three two जा सिक्स और यहाँ फोर टू जा माइनस एट हो जाएगा, थ्री प्लस फोर सेवन और यहाँ थ्री फोर जा माइनस ट्वेल्व और ये फोर टू जा minus eight, three four seven, six minus eight करें कितना माइनस टू बाई सेवन और ये minus twelve minus eight minus twenty by seven. Okay, the next question, find the coordinate of point which divide the line segment joining A minus two comma two and two comma eight into four equal parts. देखिए इजी क्वेश्चन है, मैं इसे एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। A और ये आपका पॉइंट P है। ओके, A का कोऑर्डिनेट क्या दिया है माइनस टू कॉमा टू और B का कितना दिया है टू कॉमा एट। ओके, इसके फोर अगर ए बी के फोर इक्वल पार्ट्स करेंगे तो ऐसे हो गए वन वन अगर आप लेते हो, सपोज दैट आपका ये P है, ये Q है और ये R है, तो P का ratio कितना हो जाएगा, AP आपका वन पार्ट हो रहा है और PB कितना हो जाएगा थ्री। ओके, ऐसे Q कितना हो जाएगा टू कामा टू, चाहे आप इसे वन कामा वन भी ले सकते हैं ratio में क्योंकि कैंसिल होके वन कामा वन आ जाएगा और R कितना हो जाएगा थ्री इज टू वन हो जाएगा। ओके, तो P का आप कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। Coordinate, coordinate of P equal to formula M one X two plus M two X one upon M one plus M two. Okay, और M यहाँ पे M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. तो एम वन क्या आपका वन यहाँ पे हो जाएगा और एक्स टू कितना हो जाएगा, ये आपका एक्स वन वाई वन और ये एक्स टू वाई टू ऊपर मैंने राइट किया, तो एक्स टू कितना हो जाएगा टू, एम टू कितना थ्री, एक्स वन आपका हो जाएगा minus two, okay upon one plus three, M one फिर से वन, वाई टू कितना है आपका एट है और एम टू कितना है आपका थ्री है और वाई वन कितना हो जाएगा टू, one plus three two और यहाँ कितना हो जाएगा माइनस सिक्स शायद, यस, वन प्लस थ्री कितना फोर और ये एट और थ्री टू जा six by four minus two और टू माइनस सिक्स करेंगे माइनस फोर बाई फोर और यहाँ एट सिक्स कितना हो जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन बाई फोर, तो कैंसिल होके माइनस वन और ये कितना हो जाएगा कैंसिल होके सेवन बाई टू हो जाएगा। ओके, सेवन बाई टू। ऐसे ही आप यहाँ पे क्यू का निकाल सकते हैं, क्यू का तो इजी हो जाएगा आपका, वन इस टू वन है, मिड पॉइंट वाले भी फॉर्मूले से आप कर सकते हैं और फिर ऐसे ही आर का। Okay, then question number 10 है, find the area of a rhombus if vertices are three comma zero, four comma five, minus one comma four and minus two comma minus one. तो यहाँ पे आप एक फिगर बना लीजिए पहले, ABCD। तो ए क्या है आपका थ्री कामा जीरो, बी क्या है फोर कामा फाइव, सी क्या है माइनस वन कामा फोर और डी क्या है minus two comma minus one. Okay, तो यहाँ पे आपको हिंट दिया हुआ है कि area of rhombus equal to क्या होता है, one by two product of its diagonal. तो डायगोनल आप एसी निकालना है, तो एसी आप वो डिस्टेंस वाले फॉर्मूले से निकाल लीजिए, एसी और बीडी निकालना है। तो एसी इक्वल टू क्या हो जाएगा अंडर रूट एक्स वन, अगर आप इसे एक्स वन वाई वन और इसे एक्स टू वाई टू लेते हैं तो, तो three plus one whole square plus zero minus four whole square. Okay, तो थ्री और वन करेंगे कितना आएगा फोर, होल स्क्वायर फोर, और ये भी कितना whole square of minus four, four का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन और ये भी सिक्सटीन, ऐड करेंगे under root thirty two, thirty two से अगर बाहर लेंगे तो कितना हो जाएगा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, टू जा thirty two, four under root two. ऐसे अगर आप जब बी डी निकालेंगे तो बी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा फोर प्लस टू और five plus one whole square, four two कितना हो जाएगा सिक्स और फाइव वन भी कितना आएगा सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, कितना हो जाएगा ये, अ, सेवेंटी टू, और thirty six six root two ये भी आ जाएगा। तो area of rhombus area of rhombus निकालेंगे वन बाई टू और क्या थे प्रोडक्ट ऑफ़ इट्स डायगोनल तो डायगोनल क्या है? एसी और बीडी है और एसी आपने कितना फाइंड आउट किया? फोर रूट टू और ये आपका सिक्स रूट टू तो टू टू जा फोर आपका ये हो गया और रूट टू से रूट टू में करेंगे कितना आएगा? टू ही आएगा और ये आपका सिक्स बचा हुआ है। कितना हो जाएगा? टू टू जा फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर ओके यूनिट्स स्क्वायर ठीक?